मनुष और प्रकृति के बीच एक अद्रिस शंगर्ष पिछले हजारों सालों से चलता चला आ रहा है। जिने हम डेडेबल के नाम से भी जानते हैं किसी पहार, किसी इमारत या किसी प्लेइन से नहीं अंत्रिक्ष से चलांग लगाने वाले थे। जी हाँ, आप भी शायद मेरी तरह चौक गए होगे। जब मैंने पहली बार ये बात सुनी तो मुझे अपने कानों पर विश्वास नहीं हुआ। मुझे लगा ये कोई कोरी कलपना है और आप में से बहुत सारे लोगों को ये पागलपन भी लगेगा लेकिन ये बिल्कुल साच है। साथ सालों के अथक प्रयास और कड़ी मेहनत के बाद 14 अक्टूबर 2012 को फिलिक्स बूम गानर ने प्रत्वी से 49 किलोमेटर उपर एक हीलियम मैलून में जाकर अंतरिक्ष की सीमा से एक ऐसी चलांग लगाई जिसमें उनके प्रत्वी तक सुरक्षित पहुचने की सम्भावनाई बहुत कम थी। यह जम कितनी खतरनाक थी इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि नासा और दुनिया की और स्पेस एजन्सीज को भी इस बात पर भरोसा नहीं हुआ। वे जानते थे कि एक छोटी सी चूप फिलिक्स बूम गानर की जान ले सकती थी। तो चलिए जानते हैं इस अविश्वस्निय कहानी की पूरी सच्चाई। हेलो दोस्तों इतियास के इस रोमांचक सफर में मैं आपका साथी आपका गाइड सैम एक बर फिर अपने इस यूटूब चैनल सुपर सैम स्टोरी में आपका स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप सभी स्वास्त मासवजा बरदस्त होंगे तो उसे इस रोमांचक कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि दजा है गुजारिश है कि जिन्होंने भी अभी हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज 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 सब्सक्राइब इस यूटूब चैनल और इस बेल आइकाउन को हिट करना मत बूलिएगा जिसे कि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी फिलिक्स बूंगानर का जन 20 अपरेल 1979 को आस्ट्रिया में हुआ था बचपन से ही उनका जुनूब उचाई पर पहुँचना और वहां से कूर ना था इसी के चलते वो उचे पेड़ूपर चड़कर वहां से कूर जाया करते थे फिलिक्स को समझ आ चुका था कि उन्हें जीवन में कहा जाना है स्काई डाइविंगों का करियर नहीं जुनून बन चुका था इसी के चलते उन्होंने आस्ट्रिन एर फोर्स जॉइंग की और पैराटूपिंग की बरुग्यासी की साथ ही उन्होंने हेलिकॉप्टर उणने का अनुबर भी हसल किया यहां से उन्होंने स्काई डाइविंग का एक ऐसा सफर शुरू किया जिसका अंत किसी कलपना से परे था 1999 में सबसे पहले उन्होंने पैट्रोनस टावर कोल अलामपूर से पैराशूट जम करके सबसे उची इमारस से कूदने का विश्यो की एर्थिमान मनाया बूम गार्नर ने रियो डुजनेरो की क्राइश की मूर्थी से कूद कर सबसे कम उचाई से बेश जम करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया था 2010 आते आते बूम गार्नर ने पूरी दुनिया में अनगिनत चलांगे लगा कर अने को रिकॉर्ड अपने नाम कर लिये थे उनके इसी जनून को देखते हुए रेड बुल कमपनी उनके संपर्प में आई जो पिछले 5 सालों से पूरी टीम के साथ एक ऐसी स्काई डाइविंग का प्लान कर रहे थे जिसकी कल्पना इससे पहले किसी ने नहीं की थी रेड बुल अंगिनित चनूतियों के बहुजूद भी अंत्रिक्ष पैराशूट के साथ एक स्काई डाइविंग की योजना बना रहे थे जिसका नाम मिशन एच्टू स्पेस था जिसके लिए बूम गानर उनको सबसे काबिल स्काई डाइवर लग रहे थे वहीं फिलिक्स भी कुछ ऐसे ही पागलपन की तलाश में थे जिसके चलते उन्होंने रेड बुल से तुरंट हाथ मिला लिया लेकिन इस मिशन एच्टू स्पेस में सिर्फ जुनूर और पागलपन के साथ कुछ ऐसी चुनौतियां भी थी जिसका हल अभी टेक्निकल टीम को खोजना था जिस डेर डेवल जम्प की प्लैनिंग रेड बुल और टीम ने की थी उसकी जमीन से उचाई एक लाग अटाइस अजार फिट थी यानि प्रत्वी से 49 किलोमेटर की उचाई से एक पैला शूट के साथ बुमगानन को कूदना था या उचाई प्रत्वी की स्ट्रेटो स्फेर में आती है जहां वातावरन लगबख्शून है अनुमान था कि इस जम्प में बुमगानन साड़े पांच मिनट तक 1110 किलोमेटर प्रत्वी घंटे से भी ज़ादा गती से प्रत्वी की तरफ गिरेंगे यह स्पीड धुनी की गती से भी ज़ादा है जिसके कर वो साउंट बैरियर तोने वाले पहले इनसान होंगे टीन के सामने कई और चुनोतिया मूबाय खड़ी थी जिसमें एक चुनोती यह भी थी कि 19 किलोमेटर के उपर हवा एतनी पतली हो जाती है कि बूम गारना का खुन एक सेकंड में ही उबल सकता था इससे बचने के लिए उन्हें एक उच्चे दबाव वाले बोड़ी सूट और हिलमेट की जरुवत थी जिससे वो अपने शरींग को अपने लियां कूल बातरवरण में रख सके उनके सूट में एक जरा सा क्रैक उनकी चांच चुटकियों में ले सकता था इससे पहले भी दो स्काई डाइवर्स की मौत सूट में आई इसी कमी से हो चुकी थी जिस हिलियम बैलून के कैपसूल में बैट कर बूम गानर को अंतरिक्ष में जाना था उसे 12 से 18 किलोमेटर के बीच जबर दस्त कम तापमान का सामना करना पड़ सकता था इस जोन में तापमान माइनस 46 से माइनस 57 डिपी सेंटी गेट के बीच होता है क्या ये हिलियम के बैलून इस जोन को क्रॉस कर पाएगा ये एक बड़ा सवाल था हवा भी एक चिंता का विशह था ने कम तापमान पर बैलून की प्लास्टिक काफी कमजोर हो जाएगी और हवा का एक हलका सा जटका उसे क्रैक कर सकता था इसके लिए वेदर की बिल्कुल सटीक जानकारी की ज़रूत थी सबसे बड़ा खत्रा भूंगानर के लिए नीचे आते समय फ्लैट स्पिन का था जहां भूंगानर अपने गिरने की गती पर कंट्रोल खो देंगे और उनका सर और पैर उनको केंट की दिशा में नचाने लगेंगे जिसके चलते वो एक मिनट में 180-200 बारिस्पन करने लगेंगे जो उनका खूंग उनके सर और पैर में जमा देगा और भूंगानर प्योश पी हो सकते थी जिससे बचने के लिए उनको अपना पैराशूट कोड़ना पड़ेगा जिससे उनकी रफ्तार की योजना आसफल हो जाएगी और अगर वो पहले ही बेऊश हो गए तो फिर सीधे जमीन से ही ठगड़ाएंगे और अन्जाम भीशर तबाई हो सकता था एक और समस्य टीम के सामने यह थी कि भूम गारनर जम करते ही महच 40 सेकेंड में 690 माइल्स की स्पीड से गिरने लगेंगे जो की धनी की रफ्तार या स्पीड अप साउंड से भी जादा है जिसके चलते एक सॉनिक ब्लास्ट क्रियेट होगा और इस सॉनिक ब्लास्ट का हिमन बॉडी पर क्या असर होगा यह कोई नहीं जानता था क्योंकि इस से पहले किसी भी इंसान ने स्पीड अफ साउंड से ट्रावल नहीं किया था यह सॉनिक वेब्स मनुश्य के ओर्गन पर क्या असर डालेंगी यह भी चिंता का विश्य था इन सब चुनोतियों के साथ टीम और बूम गार्नर पूरे मनोबल से अपने प्रयास करते रहे और अन तक उन्होंने लगबग सबी चुनोतियों का समाधान खोच लिया था बूम गार्नर ने में जम से पहले दो छोटी डाइव्स लगा कर काफी कुछ परिस्टियों को सिम्यूलेट भी कर लिया था फिर भी टीम का हर सदस पूरी तरह से सतक था क्योंकि यहां जान के साथ सम्मान भी पूरी तरह से दाउं पर लगा था और पूरी दुनिया यहां तक की नासा और सभी स्पेस एजन्सियां भी इस अजूबे का कवाब बनने के लिए तैयार थी आखिर वो दिन आ ही गया जजदिन का पूरी टीम को बहुत बेसबरी से इंतजार था लेकिन खराब वैदर के चलते जम को 9 अक्टूबर से 14 अक्टूबर 2012 को शिफ्ट कर दिया गया 14 अक्टूबर 2012 को फिलिक्स बूम गार्नन ने समय पर अपने बैलून में प्रवेश किया उनका परिवार भी उन्हें भाव भी नी विदाई देने आया था उनकी माने तो बाद में दिये एक इंटर्व्यू में कहा था कि हम यही सोच रहे थे कि शायद अब हम उससे दुबारा मिल नहीं पाएंगे पर मेरी पूरी शुब कामनाय उसके साथ थी बूम गार्नन ने न्यू मैक्सको की जमीन पर अब तक कि सबसे बड़े हीलियम बैलून के कैपसुल में प्रवेश किया यह हीलियम बैलून पचपन मंजिला इमारस से भी उचा और किसी फुटबॉल स्टेडियम से भी चोड़ा था बूम गार्नर अपने प्रशर सूट और स्पेशलाइज हेलमेट में किसी एस्टोनॉट से कम नहीं लग रहे थे आज उनके जीवन की रक्षा इसी सूट को करनी थी हलागी बूम गार्नर को कैस्टोफोबिय की प्रॉबलम के चलते इस सूट को पहनते ही पैनिक अटैक हो जाता था जिसके चलते उन्हें काफी साइकलोजिकल काउंसलिंग और ट्रीटमेंट लेना पड़ा इस मिशन से पहले उन्होंने अपने खाने का भी बहुत ध्यान रखा उनके डाइटीशन ने इस तरह तयार किया जिससे उपर पहुंसते पहुंसते उनके शरीर में भोजन की मातरा जीरो हो साथ ही वो इस मिशन से दो घंटे पहले से ही प्योर ऑक्सीजन पर आ चुके थे जिससे उनके शरीर में नेटीजन की मातरा काफी कम हो सके इस सफर में उनके साथ कम्यूनिकेशन में सिर्फ उनके कोच और मेंटर जो किटेंगर थे तब ही बूम गार्नर एक अजीब सी समस्य से रूबरू होते हैं जो मिशन के लिए एक चिंता का विशे बन गई आचानब बूम गार्नर के हेलमेट का वाइजर काम करना बंद कर देता है जिससे सांस लेते समय उनके हेलमेट में फौग आ जाता है जिससे उनको साफ दिखना बंद हो जाता है यह एक गंबीर समस्य थी पर फिर भी उन्होंने आगे बढ़ना चारी रखा ढ़ाई गंटे की यतरा के वाद वो अपनी निर्धारित उचाई तक पहुँच जाते हैं कैपसूल से बाहर आने से पहले वो अपनी चालिस आइटम की चेक लिस्ट को चेक करते हैं और उसके बाद कैपसूल से बाहर आते हैं नीचे प्रत्वी की जितिच साफ दिखाई दे रही थी और आसमान अब काला दिख रहा था तबी बूमगानर के कानों में मिशन कंट्रोलर की आवाज आती है अवर गाजिन एंजल विल टेक केर अफ यू और इसी के साथ फेरलेस फिलिक्स जम्प लगा देते हैं कूदने के मैच कुछी सेकेंड में वो स्पीड आफ साउंड को क्रॉस करते हैं और जिससे एक जोड़दार धमाका होता है अब वो दोनी की रफतार से भी तेज गदी से प्रद्वी की तरफ आ रहे थे उन्हें बहुत कुछलता से अपने आपको फ्लैट स्पिन से भी बचा रखा था उनका प्रशर सूट बिलकु सही काम कर रहा था फ्लैक्स पूरी कुछलता के साथ प्रद्वी के बातवरण में प्रवेश करते हैं और निश्चित उचाई पर आकर अपना पैराशूट खोल देते हैं दस खून जमा देने वाले मिनट के बाद वो जमीन पर लैंड करते हैं उनकी मा ये नाजारा देखकर बहुत जोर जोर से रोने लगती हैं शायद उन्हें फ्लैक्स के बचने की उमीद कम ही थी इस जम से फ्लैक्स गूंगानन ने कई विश्चु के रित्मान स्थापित के सबसे उची होट एर बैलून ड्राइब और हाइस्ट एल्टिटूल स्काई ड्राइविंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड अब उनके नाम था बाद में एक प्रस कॉन्फरेंस में बोलते वे उन्होंने कहा था कि जम में कूदने के लिए तैयार था और पूरी दुनिया मुझे नीचे दिखाई दे रही थी तो मेरे दिमाग में कोई विश्व रिकॉर्ड टोने की बात नहीं चल रही थी बस मैं इतना सोच रहा था कि मैं कैसे भी सुरक्षित प्रत्वी तक पहुंच जाऊँ उन्होंने ये भी कहा कि कभी कभी हमें इतने उपर जाना चाहिए जिससे हम ये देख पाएं कि हम यूनिवर्स में कितने छोटे हैं फिलिक्स बूमगानर की ये आखरी जम थी और इसके बाद उन्होंने स्काई डाइविंग को अलविदा कह दिया और एक सामाने जीवन की खोश के लिए निकल पड़े दोस्तो आज के लिए बस इतना ही इस सफर में मेरा हम सफर बनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अब अपने इस दोस्स सैम को इजाज़त दीजिए फिर मिलेंगे एक हैरान कर देने वाली रोमान्चक कहनी के साथ तब तक अपना ध्यान रखिएगा खुश रहिएगा और सुरक्षित रहिएगा गुड डेई शाब खेर